नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exam Guru tips and tricks में। तो रीजनिंग के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस आ गए हैं गाइस। आपको पता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है ये सारे के सारे, तो बहुत ही ध्यान से करिएगा, स्पीड के साथ करिएगा। आइए सेशन को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले एक इंफॉर्मेशन। Unacademy के प्लेटफॉर्म पर ultimate static GK T twenty start हो गया। अब क्या है ये टी ट्वेंटी, जरा बता दिया जाए। देखो जरा, बीस क्वेश्चंस रहेंगे जिसमें general awareness and general science का रहेगा। चौदह टेस्ट है, स्केड्यूल आपके सामने। इसी तरीके से गाइस जीके का स्कोर बूस्टर सीरीज भी है, पांच टेस्ट के है और यहाँ पर पचास क्वेश्चंस रहेंगे जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस के, स्केड्यूल आपके सामने है। इसी के साथ साथ जीए का सुपर फोर्टी सीरीज भी है, आठ टेस्ट का सीरीज है ये, देख सकते हैं यहाँ पे स्केड्यूल। इसी के साथ साथ मेगा जीएस सीरीज है, पांच टेस्ट का है, स्केड्यूल आपके सामने है। इसी के साथ साथ reasoning championship by Deepak sir है और पांच सॉरी चार टेस्ट है, यहां पर डेट लिखा हुआ है, स्केड्यूल आपके सामने है, थर्टी क्वेश्चंस करके रहेगा। वहीं पर जो है आपके लिए मॉक टेस्ट है आरआरबी ग्रुप डी के लिए, तो यहां पर जो है गाइस चार टेस्ट आपको मिलेंगे, फुल लेंथ टेस्ट होगा हंड्रेड क्वेश्चंस, जिसमें maths, general awareness, general science and reasoning schedule आपके सामने, आप इसको जरूर लगा सकते हैं, ठीक है। और super fast final revision test है आरआरबी ग्रुप डी के लिए, चार टेस्ट है, स्केड्यूल आपके सामने है। तो गाइज अगर आप प्लस प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको ये सारे जो है बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। इसी के साथ साथ गाइज बात आती है कि अमाउंट कितना पे करना होगा, तो देखिए Railway Subscription के लिए आपको इतना जो पेमेंट दिया गया ये भी नहीं पे करना पड़ेगा अगर आप हमारा जो कोड है गुरु टिप्स अप्लाई करते हैं। जी हाँ दोस्तों, गुरु टिप्स अगर आप हमारा अप्लाई करेंगे तो आपको इंस्टेंटली टेन परसेंट का डिस्काउंट और मिल जाएगा। तो जब भी आप सब्सक्रिप्शन लें तब इसको ले लीजिएगा। चलिए आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित क्रम में से भिन्न चिन्ह को चयन करना है, ठीक है। जरा देखिए, ओ यू ई टी आई अलग कौन? ऑप्शन नंबर डी। क्यों? क्योंकि बाकी सारे के सारे वॉवेल है, सिर्फ टी एकमात्र कॉन्सोनेंट है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, वक्तव्य में परिवाहकों द्वारा हड़ताल के कारण जरूरी वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि हुई है, के कारण जरूरती जरूरी वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि हुई है। निष्कर्ष देखिए, आवश्यक वस्तुओं के परिवहन के लिए सरकार को अपने वाहन खरीदने चाहिए। दूसरा क्या बोल रहा है, हड़ताल को बंद करवाने के लिए सरकार को परिवाहकों के साथ तोलमोल करना चाहिए। बताइए निष्कर्ष क्या निकलेगा, कौन सा निकलेगा? सिर्फ टू। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, केवल निष्कर्ष द्वितीय अनुसरण करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह द्वारा दिए गए अनुसार दिखाए गए अनुसार एक जो है अक्षर अनुपस्थित है। चले ये क्वेश्चन मार्क के जगह पर क्या आएगा, जरा ये देखते हैं। E J O T question mark, right. E मतलब पांच नंबर, जे मतलब दस, ओ मतलब पंद्रह, टी मतलब ट्वेंटी। क्या हो रहा है गाइस? पांच पांच का क्या हो रहा है? इंक्रीमेंट हो रहा है। That means plus five means twenty five, twenty five means what? Y, option number, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार का जो रिलेशन गैरेज के साथ है उसी सम, वैसे ही मुर्गी का संबंध किससे? कार को हम गैरेज में रखते हैं और मुर्गी को हम किसमें रखते हैं? पिंजरे में। Option number A. Next question, कथन कह रहा है सभी परिश्रमी छात्र परीक्षा में सफल होते हैं। सभी परिश्रमी छात्र परीक्षा में सफल होते हैं और सभी परिश्रमी छात्र अच्छी तरह से सोते हैं। दोनों ही केस में परिश्रमी परिश्रमी के बारे में बोला गया, सभी परिश्रमी छात्र परीक्षा में सफल होते हैं और सभी परिश्रमी छात्र अच्छी तरह सोते हैं। निष्कर्ष देखते हैं, वह सभी जो अच्छी तरह सोते हैं वो परिश्रमी छात्र हैं। यहां बोला है कि सभी परिश्रमी छात्र अच्छी तरह सोते हैं, ना कि सभी जो अच्छी तरह सोते हैं वो परिश्रमी छात्र है। ये तो हो गया क्या गलत। चलो दूसरा देखा जाए, वो सभी जो परीक्षा में सफल होते हैं अच्छी तरीके से सोते हैं। क्या यहां पर ये कहा गया है कथन में? जी नहीं, बिल्कुल ये नहीं कहा गया है। वो सभी जो परीक्षा में सफल होते हैं, ठीक है, वो अच्छी तरह से होते हैं, ये तो बिल्कुल नहीं कहा गया है, है ना। तो ये भी, तो कौन सा ऑप्शन? ना तो निष्कर्ष एक ना ही निष्कर्ष दो अनुसरण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या शेयर बाजार धन बनाने का संसाधन है? टिप्पणी में देखिए, हाँ, शेयर बाजारों में धन कई गुना हो जाता है। नहीं, शेयर बाजार में निवेश बाजार जोखिम के अधीन है। गाइस एक बात बताओ, आपने शेयर मार्केट का जब भी एड देखा होगा टेलीविजन में, तो आपने इसको जरूर सुना होगा कि ये बाजार, ये निवेश जो होगा आपका, ठीक है, शेयर बाजार में निवेश बाजार जोखिम के अधीन, ये हर बार बोला जाता है। लेकिन एक बात बताओ, टिप्पणी में मैं वही बोलूंगा जो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट हो। यहां पर बोला है हाँ शेयर बाजारों में धन कई गुना हो जाता है, लेकिन भैया होता तो है, लेकिन कभी-कभी घट भी जाता है, मतलब लॉस भी हो जाता है। दैट मींस ये वाला हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होगा, हेंस कट। तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर ए, केवल टिप्पणी दो सबल है। Option number A will be the right answer. Next question guys, उत्तर चित्रों में से सही विकल्प चुनकर प्रश्न चित्र के श्रृंखला पूरी करें। ओके, सो जरा देखो पहले और दूसरे में क्या हुआ है गाइस, 180 डिग्री घुमा दिया गया है। अरे ठीक है, 180 डिग्री घुमा दिया गया है, राइट। और किस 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 डायरेक्शन में? क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो इसी तरीके से इसको भी हम लोग 180 डिग्री घुमा देते हैं तो बनने वाला फिगर में कुछ इस तरीके से ये नीचे आएगा। कौन से फिगर में है? लगा दो आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्माइल सॉरी निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दिए गए चित्र के सही दर्पण को दर्शाता है? स्माइल, दर्पण लगा दो। ई एल आई एम और एस, कौन से में है ये जरा देखो तो जल्दी से। बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किचन के ग्रेनाइट का रंग क्या है? किचन के ग्रेनाइट का रंग क्या है? कथन कह रहा है पहला, ग्रेनाइट का रंग दीवार के रंग का है। यहां किचन के ग्रेनाइट का रंग पूछा है, लेकिन यहां बोल रहा है ग्रेनाइट का रंग दीवार के रंग का रंग तो मुझे पता ही नहीं चला, ये जरूर पता चल गया कि वो दीवार के रंग का है। ग्रेनाइट का रंग बहुत चमकीला है। क्या मुझे अभी भी पता चला है? नहीं। इसका मतलब दिए गए प्रश्न का उत्तर देने के लिए अकेला एक पर्याप्त है, लेकिन ये नहीं। आ, नीचे दिए गए प्रश्न का ना तो एक ना ही दो पर्याप्त है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए गए श्रृंखला में कितने अंक अपने दाईं ओर अंक से पूरी तरीके से विभाज्य है? मतलब ये नंबर होगा, उसके दाहिनी ओर जो नंबर है उससे पूरी तरीके से वो विभाज्य होना चाहिए। जरा यहां देखो, छह क्या पूरी तरीके से तीन से विभाज्य है? जी हां बिल्कुल, पहला नंबर। आगे बढ़ते हैं तो दो, ये आठ पूरी तरीके से आठ से विभाज्य है, वन टाइम्स। ये वाला आठ पूरी तरीके से इस आठ से विभाज्य है, दो तीन हो गए। आगे देखते हैं, छह पूरी तरीके से विभाज्य है, ठीक है, और ये वाला आठ पूरी तरीके से विभाज्य है, ठीक है। तो कितने numbers? One two three four five. Which option लगा दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? उत्तर की ओर मुंह करते हुए, उत्तर की ओर मुंह करते हुए ऐश्वर्या घड़ी के सुई के दिशा में 45 डिग्री मुड़ती है और फिर घड़ी के सुई की विपरीत दिशा में 135 और पुनः घड़ी की दिशा की घड़ी के सुई की दिशा में 180 डिग्री मुड़ती है। अब वह किस दिशा की ओर देखते हुए खड़ी है? तो उत्तर की ओर मुंह करके खड़ी हुई थी, ठीक है। ऐश्वर्या फिर घड़ी के सुई की दिशा में मतलब क्लॉकवाइज में 45 घूमती है, मतलब वो अब कहां जाएगी? इस वाले डायरेक्शन में आ जाएगी 45 डिग्री।
ठीक, चलो आगे देखते हैं। और फिर घड़ी के सुई की विपरीत दिशा में 135, 135 मतलब यहां पर आए हम कितना 45, 135 जाना है और 90 और जोड़ दो तो मतलब इस डायरेक्शन में कहीं पर जो है, इस डायरेक्शन में कहीं पर जो है अभी वो फिलहाल है, ठीक है। और फिर पुनः जो है घड़ी के सुई की दिशा में 180 डिग्री घूम जाती है, दैट मींस फिर से 180, दैट मींस वो कहां जाएगी, इस तरफ आ जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब अब वह किस दिशा की ओर खड़ी हुई है, तो पूर्व की ओर, सॉरी किसकी ओर, जी हाँ पूर्व की ओर, ऑप्शन नंबर बी पूर्व जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उस उत्तर आक, उस उत्तर आकृति का चयन करें जो दिए गए आ, प्रश्न होगा। ये प्रश्न आकृति का सही जल प्रतिबिंब है, मतलब क्या है, वाटर इमेज है, ठीक है। आइए यहां जरा देखिए, यहां वाटर इमेज है, दैट मींस यहां पर अगर मैं क्या लगा दूं, mirror, that means water image, okay. So यहां देखो, यहां बनने वाला जो वाटर इमेज होगा उसका उसका जो डायग्राम होगा वो इसी तरफ होगा। ये बनने वाला ये जो बॉक्स है कुछ इसी तरीके से बनेगा, लेकिन किस तरीके से, ऐसे करके बनेगा। और फिर जो ये वाला सेक्शन है, ये वाला सेक्शन मतलब ये यूं खींचेगा, है ना। तो कौन से फिगर में है जरा देखो तो, ऑप्शन नंबर ठीक है, बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में, ओके आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दी गई श्रृंखला में से अनुपस्थित संख्या का मान ज्ञात करिए। तीन का जो रिलेशन क्या है, बारह, बारह के बाद क्या आएगा और उसके बाद टू वन सिक्स वन टू। जरा ध्यान से देखो, तीन के बाद बारह, उसके बाद डैश, उसके बाद two one six one two. That means guys if we do square of three, that means three का square is nine plus three, which is equal to guys how much, twelve. That means if we do the square of the twelve, that means one hundred forty four plus three, that means one hundred forty seven. क्या वन हंड्रेड फोर्टी सेवन का स्क्वायर प्लस थ्री जो है क्या टू वन सिक्स वन टू है? जी हाँ दोस्तों, यही होता है। दैट मींस गाइस देखो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, मतलब नौ प्लस तीन बारह, देखो आया दो, है ना। दैट मींस गाइस यहां आने वाला जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा, one hundred forty seven. Option number A जो है हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दी गई आकृति की सही दर्पण छवि, ठीक है, सही सही दर्पण छवि। तो यहां जरा देखो, यहां पर लगाया गया है मिरर, तो यहां बनने वाला कुछ इस तरीके से होगा और ये नीचे की तरफ जा रहा है, दैट मींस यहां से ये नीचे की तरफ यूं जाएगा। तो कौन से फिगर में है जरा देखो तो, कौन से फिगर में? ये इसी में ही है, है ना? तो ऑप्शन नंबर जो है ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। हम्म, ठीक है, बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में आइए। खाली स्थान में आने वाले सही चित्र को चुने। बंदर केला खाता है, चूहा चीज खाता है। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं बता दूं ऑप्शन नंबर ए में इसमें ये चीज रखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन कह रहा है अकबर ने अपनी रानी से कहा, क्या कहा? बीरबल मेरे राज्य का सबसे बुद्धिमान व्यक्ति है। सबसे बुद्धिमान कौन? बीरबल। अनुमान क्या कहता है? अकबर बीरबल जितना बुद्धिमान नहीं है। बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि बीरबल मेरे राज्य का सबसे बुद्धिमान व्यक्ति, तो सबसे बुद्धिमान कौन? बीरबल। अकबर तो नहीं। चलो उसके बाद क्या कह रहा है? अकबर बीरबल को अगला राजा बनाना चाहता है। क्या ऐसा कहीं बोला गया कथन में? नहीं। इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ जो है अनुमान एक जो है निहित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा वेन डायग्राम निम्नलिखित वर्गों के सही ढंग से प्रतिनिधित्व करता है? क्या दिया गया है? आदमी, पिता, डॉक्टर। अच्छा, आदमी, पिता, डॉक्टर। जितने भी पिता होंगे वो क्या होंगे? आदमी तो होंगे ही। मतलब आदमी अगर ये ले लूं तो पिता ये वाला सेक्शन हो जाएगा, ठीक है, ओके। कुछ पिता होंगे और कुछ पिता नहीं भी होंगे। और डॉक्टर, इसका मतलब डॉक्टर कुछ यूं बनेगा कि कुछ सेक्शन जो होंगे पिता, पिता भी होंगे, आदमी भी होंगे, और कुछ सेक्शन होगा जो महिलाएं भी हो सकती हैं, और कुछ ऐसा सेक्शन होगा ये वाला सेक्शन जो आदमी ही सिर्फ होंगे, जो पिता नहीं होंगे। That means which figure guys? Option number B. अच्छा, सबसे पहले मैं ये लिख दूं, ये अगर मैंने माना इसको आदमी, ये माना है मैंने पिता, और ये माना है मैंने डॉक्टर, ठीक है, ये माना मैंने डॉक्टर। ऑप्शन नंबर जो बी है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक्स की ऊपर से बारहवीं रैंक थी, एक्स की ऊपर से बारहवीं रैंक थी। अगर कक्षा में कुल संख्या सोलह थी तो एक्स की नीचे से क्या रैंक थी? समझना, टोटल स्टूडेंट कितने हैं? सोलह, और आपको पता है टोटल स्टूडेंटों की जो संख्या होगी वो क्या होगी? ऊपर प्लस नीचे और इससे माइनस एक कर देना है। पता है कि नहीं पता है? दैट मीन्स गाइस, तो देखो उसी ऊपर और नीचे जो लिखा है ना उसी व्यक्ति का होना चाहिए रैंकिंग, ये याद रखिएगा। टोटल स्टूडेंट कितने? सोलह, ऊपर से उसकी रैंक कितनी है? बारह, नीचे से लग से एक्स है, इससे माइनस एक घटा दो, दैट मीन्स पंद्रह, और ये कितना सोलह बारह, ओके, और ये हो गया कितना गाइस? ये हो गया ग्यारह, ग्यारह और इस तरफ पहुंचाया तो पांच, x is equal to five. Option number A जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन कह रहा है गांव में रहने वाले लोग कोई गांव में रहने वाले कई लोग बेहतर भविष्य के लिए शहर में बस रहे हैं, ठीक है, शहर में बस रहे हैं, इसको अर्बनाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। निष्कर्ष क्या कह रहा है? सरकारी ऑफिसरों का गांव में अनिवार्य नियुक्ति होनी चाहिए। क्या इस ये क्या निष्कर्ष मैं निकाल पा रहा हूं इस कथन से? जी नहीं, बिल्कुल ये नहीं निकाल पा रहा हूं निष्कर्ष। दूसरा देखते हैं, शहरी और गांव के मध्य परिवहन सेवाओं में वृद्धि होनी चाहिए। भैया यहां पर क्या हो रहा है? शिफ्टिंग की बात हो रही है, यहां परिवहन की बात हो रही है। इसका मतलब ये भी, ये भाई बात तो दोनों सही है लेकिन निष्कर्ष नहीं निकलेगा। तो मुझे एक बात बता दो, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ना तो एक ना ही दो अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पुणे को जिस प्रकार एस एक्स क्यू एफ, तो सिटी को कैसे लिखेंगे? जरा आइए रिलेशन ढूंढते हैं। पी यू एन ई को क्या लिखा जा रहा है? एस एक्स क्यू एफ। जरा देखो, P M N O P सोलह, ठीक है, एस उन्नीस, यू इक्कीस, ठीक है। इस तरीके से जो हो रहा है, क्या हो रहा है गाइस देखो जरा, प्लस थ्री, ठीक है, U V W X plus three, M N O P Q plus three, E F, मतलब आखिरी में प्लस वन, बाकी में plus three plus three plus three. तो सेम वे में सिटी को, ठीक है, सिटी को plus three, G D E F I, ठीक है, आई के बाद आई जे के एल, ठीक है, T S T U V W, ठीक है, और वाई के बाद Z, F L W Z, F L W Z, option number जो है हमारा डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जरा आइए देखते हैं। D W T G Z W, उसी प्रकार क्यू पी एम किसके साथ होगा? जरा आइए देखते हैं relation. D W T G Z W, देखिए ये होता चार नंबर, ये होता सात नंबर, ठीक है। तो देखो क्या हो रहा है, प्लस, ठीक है, अच्छा U V W X Y Z plus three, S T U V W plus three, that means plus three plus three plus three, सब में प्लस थ्री। पिछले वाले में आखिरी में प्लस वन हो गया था, इस वाले में सब में plus three. M N O P Q Q Q R S T M N O P, है ना, P Q R, sorry M N O P, one second, ये होगा क्या, टी होगा ये, sorry my mistake, T P Q, और ये क्या हो जाएगा एस, उसके बाद क्या होगा M N O P. So T S P, T S P, T S P, option number B हमारा सही उत्तर हो गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, जरा ध्यान से देखिए। A driver left his village and drove south for 20 kilometers, after which he stopped for breakfast. Then he turned left and drove another 30 kilometers. When he stopped for lunch, after some rest, he again left. He again turned left and drove 20 kilometers before starting, before stopping for evening tea. And then he turned right and drove 30 kilometers to reach the town where he had stopped. After evening tea, in which direction did he drive? एक सेकंड। हेलो, हाँ 10 minute. So guys, which direction did he drive? आइए इसको बनाया जाए। A driver left his village, a driver left his village and drove to south for 20 kilometers. 20 kilometer उसने गाड़ी चलाई and after which he stopped for breakfast. उसने यहां रुक के क्या किया गाइस? उसने यहां पर रुक के ब्रेकफास्ट किया। ठीक है, आगे देखते हैं। Then he turn left, left मुड़ेगा तो मतलब इस तरफ, और कितने किलोमीटर? 30 किलोमीटर गया। Where he stop for lunch, यहां वो क्या किया गाइस? यहां वो अपना लंच किया। After some rest he again turn left and drove 20 kilometers. फिर वो यहां 20 kilometers before stopping for evening tea, फिर वो यहां पर टी के लिए रुका। आगे देखते हैं। And then he turned right and drove 30 kilometers, फिर यहां रुक के 30 किलोमीटर्स और गया and reach to town where he stop, तो यहां वो टाउन में आ गया। After evening tea, in which direction did he drive? Evening tea के, के बाद वो किस डायरेक्शन में गया? जल्दी बताइए, जल्दी से। ऑप्शन नंबर बी, ईस्ट की तरफ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सभी शार्क मछलियां हैं और कोई भी मछली सांप नहीं है। आइए बनाते हैं। सभी शार्क क्या है? मछलियां हैं, मछलियां हैं और कोई भी मछली सांप नहीं है, कोई भी मछली सांप नहीं है। चलिए, कोई भी सांप शार्क नहीं है। जब भाई कोई मछली सांप नहीं है तो कोई सांप शार्क कैसे हो सकता है? नहीं, कोई भी शार्क सांप नहीं है। ये भी ओ, ओ कट क्यों कर दिया, सॉरी माय मिस्टेक, बिल्कुल सही दिया गया है।
This should be right, बिल्कुल सही बोल रहा है। एंड कोई भी शार्क, कोई भी शार्क सांप नहीं है, बिल्कुल सही बात है। इसका मतलब दोनों अनुसरण करता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए, दिए गए अनुक्रम का लुप्त पद विकल्पों में से चुने। Y25, W23, U21, S19। देखो ये प्लेस वैल्यू ही है और दो दो घटते जा रहे हैं। दैट मींस 19 के बाद क्या आ जाएगा? 17। 17 कौन होता है? 17 क्यों? ऑप्शन नंबर जो है सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित चित्र में कितने त्रिभुज हैं? ओके, कितने त्रिभुज हैं? एक सेकंड रुकिए, लेट मी डू, uh, इसको ना थोड़ा सा बड़ा कर दिया जाए, है ना, then it will be better for you. Is it? One second guys, इसको जो है थोड़ा सा मैं स्ट्रेच कर देता हूं, ठीक है, अब सही होगा। ओके, सो <clears throat> हाँ, तो निम्नलिखित चित्र में कितने त्रिभुज हैं? आइए इसका नामकरण कर दिया जाए पहले, ठीक है। वन सेकेंड, हम्म, चलो ए, ठीक है, B, C, D, E, F, ठीक, एफ, जी, आ, इसको दे देते हैं एच, ठीक है, और यहां पर एक बन रहा है एच आई, इसको आई दे देते हैं। चलिए आइए काउंट करते हैं। सबसे पहले होने वाला क्या होगा? ए बी जी, ये वाला दिया है ए बी जी, ठीक है, एक। दूसरा देखते हैं A G F, A G F, A G F, ठीक है। उसके बाद A F, A B F, A B F, A B F, पूरा ले लिया, बन गए यहां तीनों। आगे देखते हैं B H F, B H F, ये पूरा बड़ा वाला, ठीक है। आगे देखते हैं B C H, B C H, ये वाला सेक्शन देख लेते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं B C D, B C D, ये वाला ट्रायंगल देख लेते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, उसके बाद B G D, B G D. इस तरीके से वो ऊपर वाला बड़ा ले लिया, अभी नीचे वाला ले लेते हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, अब हम सी पॉइंट में आ जाते हैं। सी पॉइंट में आने पर C H D, C H D, ये वाला सेक्शन सी एच डी। आगे देखते हैं C F E, C F E, ये वाला सेक्शन गाइस, ठीक है। आगे देखते हैं सी आई डी, क्या बात है, सी आई डी आ गई। चलो सी आई डी, चलो एच आई डी, जरा यहां एच में आ गया तो एच आई डी, ये वाला छोटा वाला ट्रायंगल। आगे देखते हैं आ, और, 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 और अच्छा ए में ना कुछ वाला छूट गया ना, ये बड़े बड़े वाले छूट गए। अच्छा देखते हैं ए बी डी, ये बड़ा वाला ए बी डी, ठीक है, ओके। ए आई एफ, ये वाला बड़ा वाला भी छूट गया है, ए आई एफ, ठीक है। सो ए आई एफ, उसके बाद बी एफ सी, देखो बी एफ सी, ये बड़ा वाला छूट गया है, ठीक है। और एक और छूट गया है, अ, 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 जी हाँ, ये वाला सेक्शन छूट गया है ना, ये वाला छूट गया है। सो जी आई एफ, ठीक है। कितने हो गए जरा काउंट किया जाए, जरा ये काउंट किया जाए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, लगा दो ऑप्शन नंबर सी, पंद्रह will be our right answer. Next question देखते हैं। उस विकल्प का चयन करें जो चित्र सी में दिए गए प्रश्न चिन्ह को बदलेगा। देखिए कुछ रिलेशन ढूंढते हैं। Three into three nine plus five into six thirty, thirty plus nine thirty nine. Okay we got it. Which let us see second वाला। सो चार इंटू चार सोलह प्लस पांच इंटू सात पैंतीस, क्या बात है, we got fifty one. That means the same thing will going to be happen in the figure C. Three into four plus five into five, that means twelve plus twenty five, that means three seven thirty seven. Option number D is our correct answer. Okay चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर आकृति में से प्रश्न चित्र चिन्ह के स्थान पर आने वाले सही आकृति को चुने। देखो गाइस, यहां पर फिगर फर्स्ट और फिगर सेकंड देखो, क्या पाओगे आप?
सबसे पहले इसको जो है वाटर इमेज किया गया और वाटर इमेज मतलब पलट दिया गया, उसके बाद उसका ये क्या है, सेकंड वाला फिगर पलटे हुए का वाटर का वाटर इमेज का पलटा हुए का क्या है, मिरर इमेज है। दैट मीन सबसे पहले मैंने वाटर इमेज में कन्वर्ट किया, उसके बाद फिर मैंने उसका मिरर इमेज बना दिया। ठीक है, the same thing will going to be happen over here. First of all we will convert it into water image, that means ये जो ट्रायंगल है ये नीचे की तरफ आ जाएंगे, फिर मैं उसका मिरर इमेज करूंगा। तो सिंस ये फिगर सिमेट्रिकल है तो मिरर इमेज भी इसी तरीके से बनेगा। दैट मीन्स सर्कल तो ऐसा ही होगा, लेकिन होल्ड ऑन, थोड़ा सा गलत बन गया है, लेट मी डू, हाँ तो सर्कल तो ये ऊपर पहुंच जाएगा क्योंकि वाटर इमेज में कुछ इधर आ जाएगा, और लेकिन ट्रायंगल्स जो है गाइस कुछ ऐसे ऐसे बन जाएंगे। दैट मींस ऑप्शन नंबर जो है फिगर नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उस चित्र का चयन का जो समूह से संबंधित नहीं है, तो नहीं होने वाला, देखो सारे सिमेट्रिकल है, लेकिन ऑप्शन नंबर सी यहां पर खींच दिया गया, लगा दो इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। One four dollar two zero star eight hash four का मान क्या है? कथन पहला, अगर जो है डॉलर मतलब माइनस है, स्टार मतलब प्लस है और हैश मतलब अगर डिवाइडेड है, तो यहां अगर मैं लिखूं fourteen minus twenty plus eight divide four, that means this is for much two, then we can find out the value, या we can find it through this means. अच्छा दूसरे वाले में तो नहीं है, इसका मतलब जो है मा, आ, मात्र होगा। मात्र कथन एक पर्याप्त है जबकि केवल कथन दूसरा पर्याप्त नहीं है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आज का अंतिम प्रश्न, तर्क कह रहा है राजमार्ग प्राधिकरण ने घोषणा की थी कि यह शुक्रवार से तीन दिन के लिए बेंगलोर और तुमकुर, तुमकुर के बीच सड़क मरम्मत का बड़ा काम शुरू करेगी। ठीक है, अनुमान पहला, लोगों को बेंगलोर और तुम, तुमकुर के बीच अपनी यात्रा की योजना इसके अनुरूप बनाने की जरूरत है। तभी तो भाई उसने डिक्लेरेशन दिया है अपना, ये बात घोषणा की है, ये अनाउंसमेंट किया है। ठीक है, दूसरा क्या बोल रहा है, प्राधिकरण अनावश्यक कार्य में कार्य से नागरिकों को परेशान कर रही है, ये तो बिल्कुल गलत है भाई, मरम्मत कर रही है, है ना। इसका मतलब केवल अनुमान पहला ही निहित होगा। ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर या C is the right answer. ठीक है गाइज, ये थे आज के 30 question. I hope you enjoyed the session. If you do so then hit the like button, share this video as much as you can, subscribe the channel अगर आपने अभी तक नहीं किया है। एंड अगर आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं, इसका पीडीएफ आपको मिलेगा कहां पर? टेलीग्राम ग्रुप में, जिसको आपको ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अगर अभी भी अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है गाइस, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and have a nice day.